तू लाइनस से शुरू करता हूँ कि तुझे गले लगाने में एक मसाला ये भी है तुझे गले लगाने में एक मसाला ये भी है वहाँ से तेरे चेहरे के मुस्कुराहट नहीं दिखती अब एक पोयम है मैंने बहुत कुछ लिखा बहुत कुछ मिटाया और बहुत कुछ अधूरा छोड़ दिया पर वो शब्द कभी मिले ही नहीं जो तुझे बया कर पाते हैं यूँ तो मैं कह सकता था कि तेरी आखों के आगे रात की तारी की भी फीकी लगती है पर जब तू पलकों को हौले से जपका कर देखती है तेरे उन नजरों को कैसे लिखता यूँ तो मैं कह सकता था कि तुझे सुनना मुझे सबसे अच्छा लगता है पर मैं तेरे सुनाने के अंदास को कैसे लिखता यूं तो मैं कह सकता था कि जब तू गीले बालों में आकर अपने बाल बनाती है बहुत खुबसूरत लगती है पर तेरे गीले बालों में हाथ भिराना फिर उन पानी की भूंदों का टपक जाना मैं कैसे लिखता यूं तो मैं कह सकता था कि तेरी सादगी तेरा भूलाबन, तेरा ज्हलाना, तेरा नजरिया, सब तेरी नुमाइंदगी करते हैं पर इन सब के बीच तेरा मुस्कुराना मैं कैसे लिखता है तू ही बता, मैं तुझे कैसे लिखता दूसरी पोयमतिये थोड़ी बड़ी है लेकिन यह होता है कि जब हम किसी व्यक्ती के साथ वक्त बिताते हैं तो हमारी अच्छी आदे बन जाती है और हर दिन एक खास दिन होता है तो वो जो दिन होते हैं उन दिनों की आपस में लड़ाईयां हो रही हैं यहांपे कि कौन सबसे खास है बड़ी मुश्किल में फस गया हूँ मैं आजकर उसके साथ बिताय दिनों में जंग छिड़ चुकी है हर दिन खुद को एहम बता रहा है मैं हर दिन को एहम बता रहा हूँ पर सवाल है सबसे उपर होने का वहां तो सिर्फ कोई एक ही रह सकता है मैं फैसला करने बैठ गया हूँ जो उन ने ये हवाला देते हुए खुद को उपर रखा कि उसके साथ मुलाकात मुझसे ही शुरू हुई थी उसकी मस्कुराहट पहले मैंने ही देगी थी उसका नाम मैंने ही जाना था वो पहला एहसास मैंने ही जगाया था ये सुन्दर जुलाई बॉखला गया कहने लगा बहले ही शुरुआत तुम से हुई हो पर वक्त मैंने बिताया है उसके साथ सावन की पहली बारिश में वो भीगी है मेरे साथ देर सारी बाते की हैं मेरे साथ और के सुबूत चाहिए मुझे रहना है उसके साथ अब बारी थी अगस्त की वो कहीं कोने में छिपा बैठा था थोड़ा सहमा बैठा था जीरे से बोला कुछ खास है नहीं बताने को पहला एहसास है नहीं चताने को गिंच उनकर चंद लम्हे समेट रखे हैं मैंने अब सोचने पर जादा कुछ याद आता नहीं बस उसका चूना याद आता है उसका शब्दों को नए मानी देना याद आता है उसका फिक्र करना याद आता है उसका चिड़ाना याद आता है उसका बालों को खोल कर बांधना याद आता है उसका किस्सा हर एक पल्याद आता है बस यही चंद यादे हैं बताने को नहीं है शौक सबसे उपर आने को मुझे जून जुलाई से भी कोई गिला नहीं उनके बिना सच में मुझे कुछ मिला नहीं मैं कोई फैसला सुनाता इस से पहले वो समझ चुके थे फसाने को खत्म हुआ था शौक सबसे उपर आने को लगे आपस में अपनी ही बात बनाने को फिर से उसका एक नया किस्सा सुनाने को अब क्या होता है कि जब दो प्रेम में हारे हुए लोग आपस में शादी कर लेते हैं तो यह होता है कि एक जो नया रिष्टा बन सकता था उन दोनों के बीच में वो पॉसिबिलिटी खत्म हो जाती है उसके उपर दो लाइन स्लिवी थी और फिरंट में प्रेम में हारे दो व्यक्तियों की आपस में शादी हो गए दोनों ताउम्र एक दूसरे में अपने खौय हुए प्रेम को ढूंडते रहे देख तूर आईन स्लिवी था कि हिदायते मिली थी मुझे जीनत से बचने की जीनत खुब सूर्ती हिदायते मिली थी मुझे जीनत से बचने की मुझे तो उसकी साध़गी ले डूगी थैंक यं